हलो फ्रेंट स्वागत है आपका एक बर फिर से हमारे यूटूब चैनल टेकनिकल ब्रांच में दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को एक ऐसे अप्लिकेसन के बारे में बताएंगे जहां पर दोस्तो आप अपने फोन में सिर्फ नाम बोलेंगे तो लोग लग जाएगा और नाम बोलेंगे तो लोग खुल जाएगा जहां प्रेंट यह एक स्क्रीन लोग है सिर्फ नाम लेने से ही लोग लगता है और नाम लेने से ही लोग खुल जाएगा तो दोस्तो अब आपको अपने फोन को स्क्रीन लोग को खूलने के जरूरत नहीं है सिर्फ आप कोई भी एक पासवर्ड सेट करें और उस पासवर्ड को सिर्फ आप अपने मूँ से बोले और आपका फोन का लोग आटोमाटिक खुल जाएगा बहुत ही imagining trick है इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं तो फ्रेंट यादि आप जानना चाहते हैं सीखना चाहते हैं तो फ्रेंट इस वीडियो के साथ सुरू से लेके अंतक बने रहें तो दोस्तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमें आप लोगों से एक request है कि वीडियो को like नहीं किये हैं तो वीडियो को like कर दिजिए और channel को ही subscribe जरूब कर लिजिए तो दोस्तो आईए वीडियो को start करते हैं तो फ्रेंड यही application है इस application के बारे में हम आपको वीडियो में आगे बताएंगे सबसे पहले आप इसकी setting को समझिए जैसी application को आप पर open करेंगे दोस्तो तो आपके सामने कुछ इस परकार का interface आएगा आपको यहाँ पर permission को allow करने के लिए कहेगा तो आपको यहाँ पर permission को allow कर करकर जो भी आपको password रखना है वो आपको बोलना है तो मैं अपना password रख लेता हूँ विनोद तो देख सकते हैं मैंने अपना password क्या रखा है विनोद यानि कि जैसे ही मैं अपना नाम बोलूँगा तिया screen खूलेगा यहाँ पर password रखने के बाद में यहाँ arrow का option है इस arrow पर click कर देना है उसके बाद में यहाँ पर set pin का option मिलेगा set pin पर click करना है और आपको यहाँ पर एक pin भी लगाना है ताकि यदि आप अपना device से अपने phone को ना खोल फाए यादि आप device lock भूल जाए तो आप इस इन lock से भी खोल सके तो मैं अपना एक यहाँ पर pin lock भी रख देता हूँ नेक्ट पर click कर देना है और आपको फिर से confirm वुशी pin को डाल देना है और click कर देना है उसके बाद यहाँ पर ! गोट इट का option मिलेगा, गोट इट पे click करना है, उसके बाद में इस application के permission को आपको यहाँ से allow करना है, तो यहाँ पे permission मिलेंगे, आपको इस permission को यहाँ से allow कर देना है, परिमिस्थन को allow करने के बाद में उसके बाद ऐसा option आएगा, ते यहाँ पे ok पे click करना है, उसके बाद में आपको यहाँ पर एक permission और है, इस पे आपको करना है, यहाँ पर allow का option मिलेगा यहाँ से आपको allow कर दिना है और फ़ला सा back हो जाना है उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर lock screen status का option है एक button है इस button पर click करना है और आपको यहाँ पर recovery answer देना है recovery में आप यहाँ से कोई भी एक answer दे सकते हैं जैसे कि आपको यहाँ पर जो भी सवाल का जवाब है आपको यहाँ पर देना पड़ेगा तो आपको यहाँ पर recovery में एक का आपको लिख देना है तो मैं फिलहाल आपको दिखाने के लिए इस तरीके से yes लिख देता हूँ और आपको कुछ नहीं करना है इतना काम करेंगे तो अब यह application वर्क करने लगा अब देखिए कि यहाँ पर नीचे बहुत सारे wallpaper है आप screen पर कैसा wallpaper रखना चाहते है यदि आप yes इस वाले wallpaper को रखना चाहते है तो यहाँ पर आपको स्रीक क्लिक कर देना है जब इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर yes का option आएगा यह पर आप क्लिक कर दिजिए यह wallpaper आपके screen पर लग गया है अब मैं आपको दिखाता हूँ देखिए screen lock करकर यह कैसे काम करता है तो देख सकते हैं दोस्तों कि अब मेरे phone में कुछ इस परकार का lock लग गया है अब देखिए यहाँ पर voice का option है जब तक मैं अपना नाम नहीं बोलूँगा तब तक यह जो application है नहीं खुलेगा तो यहाँ पर देखिए कितना भी touch कर लीजिए यह नहीं खुलेगा और यहाँ पर जब क्लिक कीजिएगा तो आपको यहाँ पर जो भी अपने lock रखा है उस lock से खुल सकते हैं और यहाँ पर voice पर जैसी क्लिक करेंगे तो आपका जो password है वो बोलना है तो मैं यहाँ पर खुल के दिखाता हूँ देख सकते हैं जैसे ही मैंने नाम लिया तो यह जो application है खुल गया तो कुछ इस परकार का lock आपके screen पर लग गया है अब आपका phone में यहाँ पर देखे यह तो मेरा पुराना वाला password है और यहाँ पर screen lock कुछ ऐसा हो गया है यहाँ पर tap करेंगे नाम बुलेंगे तो ही जाकर यह screen खुलेगा तो इस परकार का यह आप screen lock लगाना चाहते हैं तो आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ कि यह एक application है इस application का जो नाम है voice screen lock है link video के description में है वहाँ से जाकर इस application को download करकर आप यह trick अपने phone में use कर सकते हो तो दोस्तों इस video में इतना ही video अच्छे लगे तो video को like कर दीजेगा चैनल को भी जरू subscribe कर लीजिएगा